हेलो फ्रेंड्स, सुबह की जल्दबाजी में अगर आप भी सोच रहे हैं कुछ हल्का फुल्का मज़ेदार बनाने और खाने के लिए जिसमें टाइम कम लगे, सामान सभी आपके किचन में ही मिल जाए, तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ ऐसे ही मज़ेदार चटपटी रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है दो कच्चे आलू छोटे साइज़ के, जिनके छिलके मैंने निकाल के एक से दो बार पानी में अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब आलू को यहाँ पे मैं ग्रेटर में ग्रेट कर रही हूँ। जो छोटे होल्स होते हैं ना, उस साइड से आलू को ग्रेट करेंगे, क्योंकि जो आलू के लच्छे हैं ना, यहाँ पे हमें छोटे साइज़ के ही चाहिए। तो ये लीजिए, आलू यहाँ पे ग्रेट हो गए हैं। तो अब इसमें मैं ऐड करूँगी आधा कप सूजी। तो सूजी जो है यहाँ पे मैंने बारीक वाली ली है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप जार में डाल के कुछ सेकंडों के लिए ग्राइंड कर लीजिएगा। अब यहाँ पे मैंने ऐड किया है वन फोर्थ कप दही, आधा कप पानी। मेजरमेंट का खास ख्याल रखिएगा फ्रेंड्स, अगर आपके पास कप अवेलेबल नहीं है ना तो घर की कोई कटोरी सेट कर लीजिएगा। अब सूजी को हम बिल्कुल अच्छी तरह से लम्स फ्री मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद सूजी को हम रेस्ट के लिए रखेंगे 10 मिनट के लिए, ताकि सूजी अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो यहाँ पे 10 मिनट हो गए हैं, सूजी को चेक करेंगे। आप देख सकते हैं कि सूजी बहुत ही अच्छी तरह से सेट हो गई है। तो एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब नाश्ते को हेल्दी चटपटा बनाने के लिए इसमें ऐड करेंगे मसाले और वेजिटेबल। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ऐड किया है एक मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर, एक मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई अदरक। इसी के साथ ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच चिल्ली फ्लेक्स। तो यहाँ पे मैंने तीखा थोड़ा सा नाश्ते को बनाया है। आप यहाँ पे जो मिर्च है, नमक है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। आधी छोटी चम्मच कच्चा जीरा, एक तिहाई छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, एक तिहाई छोटी चम्मच गरम मसाला। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। अब यहाँ पे ऐड करेंगे तीन से चार चम्मच बारीक कटी हुई धनिया पत्ती, एक चम्मच तेल। इससे होगा क्या कि जो नाश्ता है हमारा बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहें तो आप अपने मनपसंद की वेजिटेबल ऐड करके नाश्ते को बना सकते हैं, जैसे कि गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी। लेकिन मैंने वो वेजिटेबल ऐड किए हैं जो आसानी से सबके घर में अवेलेबल होते हैं, प्याज, टमाटर, और नाश्ता भी हमारा बहुत ही Tasty बनता है। तो चलिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो नाश्ते को फ्लफ़ी बनाने के लिए मैंने ऐड किया है वन फोर टी स्पून मीठा सोडा। अगर मीठा सोडा आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पे आधी छोटी चम्मच इनो ऐड करके नाश्ते को बना सकते हैं। थोड़ा सा मैंने नींबू का जूस ऐड किया है। नींबू के जूस की जगह आप एक छोटी चम्मच पानी ऐड करके मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो बैटर है हमारा बढ़िया सा फ्लफी बन के तैयार है। बैटर की कंसिस्टेंसी यहाँ पे हमें ठीक ही चाहिए। तो चलते हैं गैस की ओर। गैस में मैंने रखा है नॉन स्टिक पैन। आप कोशिश कीजिएगा कि नाश्ते को नॉन स्टिक पैन में ही बनाएं। पैन छोटे बड़े साइज़ के आप कोई से भी ले सकते हैं, जिस साइज़ का आप नाश्ता बनाना चाहें। इसमें मैंने ऐड किया है एक चम्मच तेल। तेल की जगह आप चाहें तो घी बटर ऐड कर सकते हैं।
थोड़ा सा राई, सफ़ेद तिल, करी पत्ते। करी पत्ते की जगह आप चाहें तो धनिया पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो बैटर है ना, हाफ मैं ऐड करूँगी, यानी कि आधा, और आधा बैटर का नाश्ता मैं बाद में बनाऊंगी। तो यहाँ पे आधा बैटर मैंने ऐड कर दिया है। अच्छी तरह से सेट करेंगे और साइड से भी चम्मच से अच्छी तरह से नाश्ते को सेट कर देंगे ताकि बढ़िया सा गोल शेप आए, तभी खाने का दिल करेगा। तो चलिए गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। नाश्ते को ढक के जब तक पकाएंगे जब तक कि नाश्ते की जो ऊपर की लेयर है ना पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो नाश्ते की लेयर है पूरी तरह से ड्राई हो गई है। नाश्ते को एक साइड पकने में पाँच से छः मिनट लग जाते हैं। तो नाश्ते को इस तरह दूसरा हम लेंगे प्लेट और इस तरह करके पलट लेंगे। आप चाहें तो नाश्ते को चम्मच से भी पलट सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो नाश्ता है बढ़िया सा गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेक गया है। तो साइड में रखेंगे। वापस मैंने ऐड किया है एक चम्मच तेल, थोड़ा सा राई, सफ़ेद तिल। अब नाश्ते को हम ढकेंगे नहीं, इसी तरह ओपन में पकाएंगे। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे नाश्ता जब तक कि गोल्ड क्रिस्पी कलर का न सिक जाए। तो यहाँ पे नाश्ते को मैंने पाँच से छः मिनट के लिए अच्छी तरह से पका लिया है। तो चलिए इस तरह प्लेट लगाएंगे और वापस चेक कर लेंगे कि नाश्ता हमारा सिका है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नाश्ता बहुत ही बढ़िया से गोल्डन कलर का सेक गया है। तो ट्रांसफ़र करेंगे जाली वाले बर्तन में। इससे क्या होगा कि नाश्ते में पसीने जैसा नहीं आएगा, नाश्ता हमारा गीला नहीं होगा। तो चलिए सेम प्रोसेस से दूसरा भी नाश्ता बना के तैयार करेंगे। तो ये लीजिए सुपर Tasty सुपर यम्मी घर के सामानों से नाश्ता बन के तैयार है, बहुत ही Tasty और मज़ेदार। तो यहाँ पे मैं नाश्ते को पिज़्ज़ा कटर से कट कर रही हूँ, आप चाहें तो नाइफ से कट कर सकते हैं। शेप जो भी आपको पसंद हो नाश्ते का आप अपने हिसाब से काट सकते हैं। तो ये लीजिए मज़ेदार हेल्दी Tasty घर के सामानों से नाश्ता बनके तैयार है। तो आप अपने मनपसंद चटनी के साथ एंजॉय कीजिए। यकीन मानिए बड़े और बच्चों को सभी को पसंद आएगा। तो एक बार मेरे कहने पे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।